गुड मॉर्निंग एवरीवन आज हम स्टार्ट करेंगे थर्ड चैप्टर जिसका नाम है Business Risk. इसके नेचर एंड कॉजेज़ के बारे में पढ़ेंगे। Business Risk क्या होता है, क्या इसकी नेचर है और क्या इसके कॉजेज़ हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे Business Risk क्या होता है, इसका मीनिंग। तो वैसे मैं पहले आपको जनरली तौर पे बता देती हूँ Business Risk क्या होता है। आपने जब बिजनेस की फीचर्स पढ़े थे तो उसमें एक पॉइंट आया था रिस्क। बिजनेस है तो रिस्क होगा ही होगा। बिजनेस करने के लिए रिस्क उठाना ही पड़ता है। अब रिस्क होता क्या है, जोखिम होता क्या है कि बिजनेस आपका चल भी सकता है और नहीं भी चल सकता है। ये रिस्क हमेशा बना रहता है। अगर चल जाएगा तो आपको प्रॉफिट होगा और अगर नहीं चलेगा आपका बिजनेस तो आपको क्या होगी, लॉस होगी। यानी कि बिजनेस में लाभ या हानि की संभावना को ही रिस्क कहते हैं। देखो मैंने इधर ही आपको बता दिया इसका मीनिंग क्या होता है रिस्क। बिजनेस में प्रॉफिट और लॉस की पॉसिबिलिटी को ही हम Business Risk कहते हैं, रिस्क का नाम दिया जाता है। अब इसके मीनिंग में आते हैं। It refers to the possibilities of inadequate profit और loss in the business because of uncertainties. इसका अभिप्राय अनिश्चितताओं के कारण व्यवसाय में अपर्याप्त लाभ अथवा हानि की संभावना से है। व्यवसाय जो है वो भविष्य के लिए किया जाता है और फ्यूचर जो है हमारा, भविष्य जो है हमारा अनिश्चित है। उसके बारे में हम निश्चित तौर पर नहीं कह सकते कि ये हो सकता है भविष्य में, हो भी सकता है वो और नहीं भी हो सकता है। अनसर्टेनिटी जो है वो बनी रहती है, अनिश्चितता बनी रहती है। तो व्यवसाय में अनिश्चितताओं के कारण ही अपर्याप्त लाभ अथवा हानि की संभावना जो है वो बनी रहती है। उसी को हम जो है वो Business Risk का नाम देते हैं। जैसे मैं आपको एक उदाहरण दूं, अभी अभी जैसे कोई हमारे पास फैक्ट्री है, उसने प्रोडक्शन की, समर का सामान बनाया उसने, समर क्लोथ्स यानी कि कॉटन क्लोथ्स उसने बनाए, लेकिन अचानक ही मार्केट में ऐसा चेंज आया कि माल बिकना जो है वो बंद हो गया। कस्टमर के जो टेस्ट थे वो चेंज हो गए और उन्होंने वो माल लेना जो है वो बंद कर दिया। तो इससे बिजनेस को क्या हो जाएगा, लॉस हो जाएगी, क्योंकि माल बिका ही नहीं। जो कॉटन क्लोथ्स उन्होंने बनाए थे गर्मी के लिए, जैसे लॉकडाउन हो गया है आजकल तो उसकी वजह से मार्केट बंद पड़ी है, तो जो जितने भी बिजनेसमैन हैं उनका वो माल नहीं बिका, जिसकी वजह से उनको क्या हो रही है, लॉस हो रही है। यही अगर मार्केट खुल जाती है, लॉकडाउन हमारा ख़त्म हो जाता है, तो माल जो है वो धड़ाधड़ उनका बिकना शुरू हो जाएगा गर्मियों का माल, जिससे बिजनेस को क्या हो सकता है, प्रॉफिट हो सकता है। तो कहने का अर्थ है बिजनेस में लाभ अथवा हानि की संभावना जो है वो बनी रहती है, पॉसिबिलिटी बनी रहती है। इसका हम ये नहीं कह सकते लाभ लाभ है या हानि है, कि रिस्क जो है वो हानि ही है या लाभ ही है। रिस्क जो है वो लाभ अथवा हानि की संभावना है, पॉसिबिलिटी है। पॉसिबिलिटी का मतलब है हो भी सकती है वो चीज़ और नहीं भी हो सकती है, तो उसी को हम क्या कहते हैं, Business Risk. अब हम इसकी डेफिनेशन पढ़ लेते हैं एक। अकॉर्डिंग टू व्हीलर, उसने क्या दी है इसकी परिभाषा, risk is the chance of loss, it is the possibility of some unfavourable occurrence. अब देखो बार बार ये शब्द आ रहा है पॉसिबिलिटी, तो पॉसिबिलिटी का मतलब है संभावना। Risk is the chance of loss, risk जो है वो हानि का संयोग है, ये किसी प्रतिकूल घटना के घटित होने की संभावना है। प्रतिकूल घटना यानी कि बिजनेस के प्रतिकूल, अचानक लाभ हो जाएगा, बहुत ज़्यादा लाभ हो जाता है तो ये भी प्रतिकूल घटना है। अचानक लॉस हो जाती है, ये भी क्या है, प्रतिकूल घटना है। तो अनफेवरेबल ओकरेंस बोल सकते हैं इसको। तो जोखिम जो है वो हानि का संयोग है, ये किसी प्रतिकूल घटना के घटित होने की संभावना है, पॉसिबिलिटी है। पॉसिबिलिटी जब बनी रहती है बिजनेस में लाभ या हानि की, तो उसी को हम Business Risk कहते हैं। अब इसकी नेचर क्या है, नेचर ऑफ Business Risk, व्यावसायिक जोखिम की प्रकृति क्या है। तो नेचर वाइज देखा जाए तो पहला पॉइंट है इसका, risk is the result of uncertainties. जोखिम जो है अनिश्चितताओं का परिणाम है। जोखिम कब पैदा होता है? जब अनिश्चितता होती है। अनिश्चितता यानी कि हम व्यवसाय जो है वो ये सोच के नहीं करते हैं कि एक महीने के बाद हमने अपना बिजनेस जो है वो बंद कर देना है। हम ये सोचकर बिजनेस करते हैं कि ये फ्यूचर में जो है वो चलता रहेगा और फ्यूचर जो है वो हमारा अनिश्चित है, हम फ्यूचर के बारे में कुछ नहीं कह सकते। इसलिए जोखिम जो है वो अनिश्चितताओं का परिणाम है। बिजनेस जब चलता रहेगा भविष्य के लिए में और भविष्य अनिश्चित है और भविष्य के बारे में हम कुछ कह नहीं सकते, अनिश्चितता बनी रहती है, तो इसलिए जो रिस्क है वो किसका रिजल्ट है, अनिश्चितताओं का रिजल्ट है। और ये अनिश्चितताएँ कौन-कौन सी हो सकती हैं? ह्यूमन, ह्यूमन, बिजनेस और नेचुरल। ये अनिश्चितता जो है वो मानवीय भी हो सकती है, बिजनेस से व्यावसायिक भी हो सकती है और नेचुरल प्राकृतिक भी हो सकती है। मनुष्य की वजह से भी जो है वो अनिश्चितता बनी रहती है। कैसे बनी रहती है वो आगे हम पढ़ेंगे। व्यवसाय की वजह से भी अनिश्चितता बनी रहती है, कैसे बनी रहती है, और नेचुरल मतलब प्राकृतिक, जो प्रकृति की वजह से भी बनी रहती है अनिश्चितता, कैसे बनी रहती है, इसके बारे में भी हम आगे पढ़ेंगे। अभी हम फिलहाल यही देखेंगे कि ये व्यवसाय जोखिम जो है वो किसका रिजल्ट है, अनसर्टेनिटीज़ का। सेकंड, रिस्क इज अनअवॉइडेबल, जोखिम से बचा नहीं जा सकता। Risk is unavoidable because it is carried on for future and future is uncertain. Yes, the risk can certainly be minimized. जोखिम से बचा नहीं जा सकता क्योंकि व्यवसाय भविष्य के लिए किया जाता है और भविष्य क्या है, अनिश्चित है। हाँ, जोखिम को कम अवश्य किया जा सकता है। जैसा कि मैं पीछे भी बता चुकी हूँ कि जोखिम बिजनेस जो है वो भविष्य के लिए किया जाता है और भविष्य जो है वो अनिश्चित होता है। जोखिम को हम कम जरूर कर सकते हैं लेकिन इससे बच नहीं सकते। जोखिम हम कम कर सकते हैं लेकिन कौन सा वाला, जो ह्यूमन की वजह से होता है या जो व्यवसायिक की वजह से होता है, लेकिन जो नेचर की वजह से होता है रिस्क, उसको हम कम नहीं कर सकते। लेकिन ह्यूमन और बिजनेस वाला रिस्क जो है वो कम किया जा सकता है, लेकिन बचा नहीं जा सकता जोखिम से। बिजनेस के अंदर आ गए हैं हमें तो हमें जोखिम जो है वो उठाना ही पड़ेगा। Third, degree of risk varies with the size of business. जोखिम की मात्रा व्यवसाय के आकार के अनुसार, ये इसके पॉइंट से ही क्लियर हो जाता है। जा जितना बड़ा बिजनेस होगा उतना ही ज़्यादा रिस्क होगा और जितना छोटा बिजनेस होगा उतना ही कम रिस्क होगा। The degree of risk is less in a small size business as compare to the degree of risk in a big business. जोखिम की मात्रा छोटे आकार के व्यवसाय में कम व बड़े आकार के व्यवसाय में अधिक होती है। ये तो पता ही चल गया अब आपको, छोटा बिजनेस होगा तो कम रिस्क, ज़्यादा बड़ा बिजनेस होगा तो अधिक रिस्क। नेक्स्ट है, profit is consideration of risk taking. जोखिम का प्रतिफल लाभ। इसका मतलब क्या हुआ, whatever a businessman gets for taking risk is profit. The greater the risk, the more is the possibility of a profit. व्यवसायी को जोखिम उठाने के बदले में जो मिलता है उसे हम लाभ कहते हैं। जितना अधिक जोखिम होता है उतने ही अधिक लाभ की संभावना होती है।
तो profit is consideration of risk taking. Profit जो है वो कब मिलता है? रिस्क टेकिंग के बदले में। यानी कि जब हम रिस्क लेते हैं तो हमें उसके बदले में क्या मिलता है? प्रॉफिट मिलता है। जितना बड़ा रिस्क उठाएँगे उतना ही ज़्यादा हमें प्रॉफिट होता है और जितना ही कम रिस्क लेंगे उतना ही कम हमें प्रॉफिट होता है। नेक्स्ट है risk depends on the nature of business. जोखिम की मात्रा व्यवसाय की प्रकृति पर निर्भर करती है। The amount of risk depends on the nature of business. In the business of daily utility things like salt, pulses, atta, etc., the amount of risk is less. On the other hand, in business where things governing fashion are sold, the amount of risk is greater. जोखिम की मात्रा व्यवसाय की प्रकृति पर निर्भर करती है। जिन व्यवसायों में दैनिक उपयोग की वस्तुएँ जैसे नमक, दाल, आटा आदि का प्रयोग किया, आदि का व्यापार किया जाता है, वहाँ जोखिम की मात्रा कम होती है। दूसरी ओर जिन व्यवसायों में फैशन वाली वस्तुएँ बेची जाती हैं, वहाँ जोखिम अधिक होता है। आई समझ? इसका मतलब ये हुआ कि ऐसे व्यवसाय जहाँ पर डेली नीड्स की, डेली यूज़ की वस्तुएँ बेची जाती हैं, जैसे नमक, दाल, आटा, वहाँ पर रिस्क जो है वो कम होता है, क्योंकि ये बिक ही जाता है कभी ना कभी, क्योंकि ये ख़राब नहीं होती और हमेशा बिकती रहती हैं ये चीज़ें, जैसे नमक हो गया, दाल हो गया, आटा, ये सभी खाते हैं और इसमें रिस्क कम है। लेकिन जो व्यवसायी फैशनेबल वस्तुओं का व्यवसाय करते हैं वहाँ जोखिम की मात्रा अधिक होती है, क्योंकि फैशनेबल वस्तुओं का ये रहता है कि अगर वो वस्तुएँ आउट ऑफ फैशन हो जाती हैं तो वो स्टॉक पड़ा रह जाता है और नहीं बिकता, जिससे बिजनेस को क्या हो जाती है, लॉस हो जाती है। तो फैशनेबल वस्तुएँ का व्यापार जो व्यवसायी करते हैं वहाँ पर जोखिम की मात्रा अधिक होती है और जहाँ पर डेली उपयोग की वस्तुएँ का व्यापार किया जाता है, नमक, दाल, आटा वगैरह का, वहाँ पर जोखिम की मात्रा कम होती है। तो ये थी रिस्क की नेचर, Business Risk की क्या नेचर है ये उसके बारे में थे पाँच पॉइंट। ये आपने जो है वो लिख लेने हैं, नोट कर लेने हैं और इसको याद भी करना है। कई बार आ जाता है कि Business Risk क्या होता है और इसकी नेचर क्या है। कल हम पढ़ेंगे इसके कॉजेस और इसके बाद ये चैप्टर भी ख़त्म हो जाएगा आपका। Thank you.